तंबाकू सेवन से कैंसर दिल का दौरा फेपणों के रोग जैसी कई जानलेवा विमारियां होती हैं इस फिल्म अथ्वाकारिक्रम में दिखाए गई कलाकार किसी भी प्रकार के तंबाकू उत्पादों जैसे कि बेड़ी, सिग्रेट, खैनी, जर्दय त्यादी के सेवन का समर्थन या प्रचार नहीं करते हैं मनुष्य के सपंज समान फेपड़े हावा सोखने के लिए बने हैं लेकिन कुछ लोग फेपड़ों को बेड़ी सिग्रेट का धूमा सोखने के लिए इस्तिमाल करते हैं एक आम धुम्रपान करने वाले व्यक्ति के फेपड़ों को अगर आपने चोड़ कर देखें तो इतनी मात्रा में आपको साल भर का कैंसर पैदा करने वाला टार मिलेगा इतना टार आपको बीमार बहुत बीमार बनाने के लिए काफी है हम रोज बचास नए मारीज देख रहे हैं महीने में करीब एक हजार 80-90 प्रतिशत मूग के कैंसर तंबाकू चबाने से होते हैं ये मुकेश की काहानी है मेरा नाम मुकेश है मैं इस दिपी इक सार मुक का चबाया है अब मुझे कैंसर हुआ है अब मेरा आपरेशन हो आणा है शायद में इस क्यागे बोल नहीं सुका अफसोस मुकेश बच नहीं सका और वो सिर्फ चॉबी साल का था खैनी, पान, गुटका, पान मसाला सब जान लेवा है जान लेवा है झाल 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 आगे सुलिये तो क्या आप भी बच्चों की तरह खुश हो रहे हैं है चुप रहा हो यह कोई ऐसी टो ऐसी बात है क्या अरे सोमनाथ लचेश्वर डर्वऌंदर संहलों कहाँ गए हो सबम सबसे पहले में चंदा मा को बताना चाहता हो क्योंकि इस खबर से सबसे ज्यादा खुशी हूं नहीं को मिलेगी क्या हुआ चोटे लाल क्या हुआ अरे रुको रुको मुंबई में हमारी बेटी ठीक है ना मुझे देखकर भी समझ में नहीं आ रहा कि वह कैसी होगी अब तुम बताओ चंदाबा हमारे घर में माता जय जम्मा की शादी के लावा तुम्हें सबसे ज्यादा यह है क्या हो सकता है उस शुबकार यह से तुम्हें बहुत खुशी होगी बेटी की शादी की शादी का महरत हां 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 मैं अभी आती हूं राजा साहब यह तो आपकी नौकरानी है फिर भी आपको छोटे लाल कहकर बुला रहे हूं हमने कभी उन्हें अपनी नौकरानी नहीं माना बाई अरे हमारे खांदान की यह सबसे बुजरुग महिला है यह बगवान जय जम्मा की लगन पत्र का अब उसके कुणली मिला कर पोती की शादी के लिए आपका खुशोना समझ में आता है पर धादा होकर उसे इतना सम्मान देने की बाद समझ में नहीं आती हमारी माता जय जम्मा के जाने के बाद से हमारे खांदान में अगली तीन पीडियों तक कोई भी लड़की पैदा नहीं हुई इनके जन्म लेन मितन लगन मितनтंलगन वही लगन है प्राता छेच बचकर 14 मीनट का महुरत है तुम्हारी माही तुम्हारी पोती के रूप में जन्मी है इसलिए उनकी शादी जिस महुरत में हुई इसका भी वही महुरत है जैजा मामा की शादी जिस्तिती में हुई वही थी थी अरूंदेती की है अरे बापरे कितनी तीज बारिश है देखे ना शेहर में घुस्ते शुरू हो गई जरा संभल कर चलाएए ना वहां पर सहाप का परिवारा चंदामा सभी इस लगन पत्रीका का इंतजार कर रहे होंगे सशीला हम किस्मत वाले हैं ना जो ये काम हम कर रहे हैं और नहीं तो क्या यह हमारी मालके नरूंदा दिकी सुशीला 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 तुम ठीक तो होना क्या हुआ था जी मैं ही तो मुझे भी समाज में नहीं आ रहा है आखेर हुआ क्या था आसपास कोई दिल भी नहीं रहा हुआ किसी बड़े आदमी के हविली लगती है चलो वहां चलके फोन करते हैं कि कहां जा रहे हैं तुम लोग वहां मत जाओं कार का एक्सिडेंट हो गया है जी फोन करने जा रहा है वहां कुछ नहीं मिलेगा तो जो देख रहा है वह कहता हूं वापस जाओं करना बहुत जरूरी है आओ चलो हुआ हुआ है पतानी क्यों रोक रहा था शैद कोई पागल था आओ अंदर आओ हमारी कार का एक्सिडेंट मैं सब जानती हूं इसे अपना ही घर समझो अंदर आओ यह तो राजमहल लग रहा है सच कहा कहा यह हमारा राजमहल ही है मेरे बेटे का राजमहल मेरे यहां तडबता हुआ छोड़कर वह अरुन धदी वहां शादी करने चली है नहीं चुड़ोंगी सुझी जी सुशीला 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 सुझीना मैं यहां पर हूं जी सीडियों से उपर आए ना सुझी जी मैं यहां पर हूं यहां इसके अंदर सुशीला वहां क्या कर रही हो यह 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 मेरे समाधी है समाधी समाधी है जी समाधी कैसी समाधी अब तुम्हें यहां से बाहर कैसे निकालो तोड़ दीजिए ना तुम इसके अंदर कैसे गई जियादा बाते मत करो इसके तुम्हें अरे बापने अंदर बहुत अंधिरा है सास नहीं ने पारी हुझी तोड़ दीजिए ना तोड़ दीजिए ना इसे इसे तोड़ दीजिए ना कितने साल रहूंगा मैं इस कारावास में 80 साल से बत्ले की आग में चलते चलते पागल होता जा रहा हुझी पागल बदला मौत तेरा अंद तू शादी करेगी तूने मुझे समाधी में सडने के लिए छोड़ दिया लेकिन मैं तुझे छोड़ूंगा प्रतिशोद लिए बिना मरने वाला विक्ति प्रेदात्मा बन जाता है और जब तक उसका बदला पूरा ना हो जाए वो इस दुनिया से नहीं जाता चाहे कितने भी युक्यू न बीठ जाएं वो करता है इंतसार अरे अरुन दहती बेटी अरे अरुन दहती बेटी कहां हो तुम उफर तयार हो रही है नमस्कार प्रसाच जी हां राजु भाई नमस्कार अपनी बेटी की महन्दी रस्म का फंक्शन बड़ी धूम-दाम से कर रहे हैं पंडी जी कह रहे हैं कि पूजा का समय हो गया है ठीक है मालक्षमे अहां जी पूजा का समय हो गया है अरुन्धती कहा है उपर तयार हो रही है जी बेटी अरुन्धती जन्दपरी तु है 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 सबसे हसे तु है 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 बदरा काजर तेरा सुप्रज पिकाने पूल तारे तेरे आगे लागे फितारे डोलारे डोलारे ढम खुशियों का आया मौसम डोलारे डोलारे ढम गाने लगा घरांगन तुझसे हाँ जीवन में आया हूँ मंगों भरा ये संगम तुझसे हाँ बागों की कोयल सीखे सुरेली सर्व कचको के से की नजर नह लगे सब लेलू बला है तरे आँखों में जितने है सपनी तेरे सच ओने की आए घड़े दिल का टुकड़ा तु आँखों का तारा जीवन तेरा हो सुक से भरा तो है शुब लक्ष्मी तु अन्य पोड़ा समर्धी है वह तो जहाँ आएगा आएगा तेरे सपनों का राजिकुमार राहूल? ठोलारे ठोलारे ठम अरे आया खुशी का मौसम ठोलारे ठोलारे ठम नाचोरे नाचोरे जन सोनिये बनी तु सिर्थ मेरे लिये मैनों ने जो तुझ से वादें किये मैनी भानी आया ही रिये तुझको लेने आया प्यार तेरा सच करने हर एक सपना तेरा रहना तुम दोनों खुशियों हमेशा मांगो मैं रव से तरी दुआ हमेशा हमेशा एक दूस्रे को दे तेरा हूं प्यार धोलारे धोलारे धं ये प्यार और ये करम धोलारे धोलारे धं आओं यही हर जनम ना हम सह पाएंगे आप सब की जुदाई का गम हर दम इन लमों को रखेंगे दिल में संजों कर हम मैं धोलारे धोलारे धं कुष यो बायामसं। कुष यो बायामसं। हुआ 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 है अब कली से भूल बन गई है तू मेरी भूख मिठाने की उम्र हो गई है तेरी हां थोड़ा थोड़ा निचोड़कर तेरा सारा रस पीचाओंगा बुलाओंगा तुछे राज महल में बुलाओंगा अरे जल्दी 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 करो शाम चार वजे तक मुंबई पहुंचना है हमें पर अभी तक तैयारी पूरी नहीं हुई हमारी जय जम्मा मा के जेवर अरुन धती को बहुत पसंद है किस्मत वाले हैं गहने इन्हें तो लेकर ही जाना पड़ेगा हुआ को तो जाए यह सेन्हें है तो जाए पताव कर दो देखना है जाए यह लेकर दो वांए वांए यह तो देखना है कि अल्दी थे और जे हैं अबगादी खिवद्टत आए कि अब यह लगते हैं अब है कि अब है कि अब गवारे दादा जी गिर गए बेटी अब घबराई है मैं अभी वहां आती हूं नहीं बेटी पंड़ी ने तुम्हें बहार निकलने से मना किया है हम जाके उन्हें ले आते हैं कि वहां दादा जी कैसे हूंगे और आप वालतु की बाते कर रही हैं तो तु आही गई आही है लेकिन राजगर से वापस नहीं चाने दूंगा आप क्या छोटे बच्चे हैं दादा जी जोड़ी कर रहे थे बिल्कुल नहीं जी मैं ना तो उचला नहीं कुदा तो क्या आपको किसी ने धक्का दिया ऐसा ही लगा मुझे भी लेकिन पलटके देखा तो पीछे कोई नहीं था आपका यहां कोई काम नहीं है अब आप हमारे साथ मुंबई चलिए हां हम लोग भी तो यही ब चलिए कि तयारी करें चलिए तो जाए तयारी करें अमारा चोटे लांच चाहें कितना भी बढ़ा हो जाए लेकिन मा जैजम्मा के सामने तब भी बच्चा था और अब भी चंदामा कैसी हैं आप मैं तो ठीक हूं मेरी बेटी अपनी शादी के मोहरत के बाद तुम पहली बार अपने सामराज्य में आई हो ना जैजम्मा मा का अशिर्वार ले लो बेटी ठीक है चंदामा मेरे जाने के बाद इस घर में जो भी पहली लड़की होगी उससे मेरा नाम ही देना क्योंकि उस रूप में मैं ही जन्म लोगी माता तुमने वचन दिया था तुम दोबारा जन्म लेकर इस सामराज्य में वापस आऊगी तुमने वचन निभाया माता वचन निभाया चंदामा वचन निभाया चंदामा जैजम्मा कहीं नहीं गई है वो हमेश्य हमारे साथ है हाँ बेटी हाँ वो हमेश्य हमारे साथ है कि शुषिला चौड़ा मुझे सुषिला उस महल में है सुषिला महल में तू इसे कि शुषिला उसे लाना हो गया लगन पत्रिका लाते समय पुराने महल के पास इसका एक्सिडेंट हो गया था तो यह सुषिला का नाम क्यों ले रहा है इसकी बीवी का क्या हुआ पता नहीं उसका क्या हुआ इसका कोई इलाज नहीं कर वा रहे हैं ऐसी बीमारी और भूत-प करके इलाज करने वाला एक फकीर है हम आज ही से उनके पास बेजने वाले हैं अब कि असलाम आलेको मन अबर भाई लो तुम भी ले लो तुम तो मुसल्मान हो ना तो दर्गा के पास बांटी जाने वाली बूंदी की मिठाई मंदिर के सामने क्यों बांट रहे हो अल्ला की इबादत चाहे कोई कैसे भी करें पर भूक तो सबको एक जैसे ही लगती है भूक मिटाने के लिए इंसान कुछ भी कहीं भी बाट सकता है राधिका जी ये खाओ खाओ सब लोग बेहिचक खाओ और रामू दंदा टिक कल रहा है न कल रात इसने कोई बुरा सपना द पच्छा सू करो सू करो बच्छा सू करो इसने पिशाप करती बाबा शैतान भी पिशाप के साथ बैग गया चल जा अल्ला चाह करेगा बजरंग बली रक्षा करेगा चोड़ो मुझे चोड़ो मनिको चोड़ो इसका शरीर छोड़ दे शैतान चुप कान है तू मैं इस जोगादिया और शाधी नहीं की मैं जोड़ा लूमा तो भूतों की भी लौस्टरी होने लगी रहें कर आला चल तू चल चल अंदर चल लिए अंदर चल चल अंदर चुड़ो चोड़ो पिसम इलला इरहमान इरहीं इस शैतान से इसकी रक्षा करना याली या लाह की पाक खाक, शुद्र पिशाच इस खाक को पार नहीं कर सकते, आम लोगों के लिए अल्लाह का घर है, और तुछ जैसों के लिए कए, चुप कर, इसके अंदर जा, इसके अंदर जा, जा, जोड़ दे इस शरीर को, ये क्या पागलपन है, नहीं बेटी, ये बहुत प करेम, आज रात तुम इस जार को शमशान में ले जाकर कार दो, अच्छा जी, सिता बेन, बच्ची को ले जाओ, जी बबाबा, आख हमें सुर्मा लगा ना, बभूत को पाने में में मेला कर पिला दे, छोड़ दो मुझे, छोड़ दो, मालिक में हमें हाँ भी जाए, रुक जाओ, रुक जाओ, छाड़ी है, रुक जाओ, बोलो, रुक, पिरी बाद नहीं, ये क्या कर रहे हो तुम, हमारी छोटी मालकिन, इस तरह टॉचर करने से कोई ठीक होता है, क्या, इंसान को बचाने के लिए उसके भीतर के भूत को निकालना पड़ता है, और भूत को निका दिखा सकते हो, बाबा, दर्द हुआ ना, जी, उसने कहा दर्द हो रहा है, अब बताओ, वो दर्द दिखा सकती हो, ये हवा दिखा सकती हो, अपने प्रान दिखाओ मुझे, जो दिखाई नहीं देता हो, वो सब जूट नहीं होता, जो दिखाई देता है, वो हमेशा सच न तुम्हारा कलावा बादना सच है तो इस पकेर का तावीज भी सच है, अगर तुम्हारा नारियल तोड़ना सच है, तो मेरा नीमू बादना भी सच है, भगवान को सर जुखाना जरूरी है, तो शैता दुस्तुमत भी इस मानसी क्रोगी के साथ ऐसा बरताव करते शर्म नहीं आती पर इसकी जान खत्रे में है यहाँ इसे आप से खत्रा है सुनो, असली खत्रा उसके उपर नहीं मंड़ा रहा है तुम्हारे आसपास खत्रा मंड़ा रहा है ऐसा कहकर मुझे डरा रहे हो देखो मैं सच बोल रहा हूँ तुम्हारा नाटक मेरे सामने नहीं चलेगा चली जाओ, फोरन चली जाओ, इस शहर से चली जाओ बेटी, अगर ये इतनी यकीन के साथ कह रहे हैं तो कोई वज़े जरूर होगी आप चुप रहे हैं, चल्दा मा मैंने का ना तुम्हें याद करते हुए, तुम्हारा इंतजार करते हुए, यहाँ एक आत्मा भटक रही है, पता है तु सेट, मैं पूर राहुल जल्दी से आजाओ, मैं विरा की अगनी में चल रहा हूँ, इस आग से मुक्ति दिल हूँ पर कैसे, मैं तो मुंबई में हुई ही नहीं, लेकिन मैं तो राजगण में ही हूँ, राजगण में, अच्छा अभी टाइम क्या हुआ है, आधी रात के बारा बजे, इस अंधेरे में तुम तक कैसे पहुचो, समझ में नहीं आ रहा, यहाँ शहर से बाहर एक पुराना महल है, मैं वहीं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ, तो महीं रुको, मैं दस मिनिट में आती हूँ, कहां जा रही है मालकी, बाहर जा रही हूँ, दस बंदर मिनिट में आ जाओंगी, रहा, रहुच, जएकेश, सो, जएकेश, जएकेश, मैं आता cone रहे हूँ, जासा है, members, जो, जासी हूँ, जखेचेश, जएको, समयस, जँ जएकेश, जखेबस। जएकित है, जएड़े कि ऑनरुक हूँ, कूज़िए एकीछ, जग्स, जएक्ड़े यहां से वापस है यहां मेरा राहूल आया हुआ है अंदर कोई इनसान नहीं रहता कि बज़ो बेटी यह सीटी वही बजा रहा है बेटी राहूल कहा हो तुम पता नहीं कहां चुपा है राहूल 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 कालिका महा कालिका आओ बेटी कि उपर आओ तुम्हारा राहूल यहीं उपर है तुम्हारा ही इंतजार कर रहा है आओ बेटी आओ आओ आजाओ अरुन्दती यहां इस कम्रे में मैं कबसे तुम्हारा अंतजार कर रहा हूं अरुन्दती राहूल तुम्हारी आवास सुनते ही मुझे तुम्हारी हर बात याद आ रही है मेरे इतने पास खड़ी हो खुद को रोकनी पा रहा हूं मैं आओ मेरे पास आओ मेरे पास आओ हर गुजरते पल के साथ मैं पागल हुआ जा रहा हूं तेरी चाहन ले लूंगा मैं तुझे समाधी से कभी बाहर नहीं आने दूगे कभी नहीं नहीं आने दूगे आगे रहूंगा ते आपी जागे रहूंगा तुझे मारने आउंगा तुझे बाहर नहीं आपाएगा जाओ मेरी पात्मालत चालो यहां से मैरे सुभूट कर वा हां छोड़ मै series क्रीओ तुम तुम है इस गाहों से जाने के लिए कहा था मैंने तो यहां क्यों चले आई तुम हएँ हम उस शेताँने तुम्हारी जान लेने के लिए जेदो बुला क्या नजया है टाई पांदर बेरा राहूल नहीं है अंदर कोई नहीं है उसने कहा वह यहीं पर है नहीं है राहुल पूछू उससे वो कहा है फोन करके तो देखो तू हम उसे इंतिजार कर रही हूँ बेकार यहां न prowकार हाई कहा होidents मैं तो मुझबाई में हूँ क्यों, क्यों वा, अरू, मुम्मे में हो, हम्, हेई, अरू, वेन आ यू कमिंग, और मैं फ्रेंस आ वेटिन तो सी यू बिफोर मैरेज, तुम्हें जो फोन आया था, सच था, तुम्हें जो बात की, वो भी सच थी, लेकिन राहूल यहां पर आया है, यह जूट है, आखों से जो दिखता है, वो हमेशा सच नहीं होता, यहां पर बहने वाली हवा में, शैतान का सामराज्च है, अल्ला की रोश्नी में, तुम्हें सब सच दिखाई देगा, देखो, समझ गई, सब पुछ समझ गई, ना, मेरी मुंबत्ती, मैं तुझे चोड़ूंगा नहीं, आओंगा, आओंगा, चली जाओ, इस गाहों को छोड़ कर चली जाओ, चली जाओ, अंदर मत जाओने की जाओ, अंदर कोई इंसान नहीं रहता, ये कौन है, ये मेरे बड़े भाईया विरेंदर है, तीस साल पहले स्वर्क सिधार गया, लोग कहते हैं कि कभी-कभी पुराने महल के आस-पास ही आज भी दिख जाया करते हैं, मुझे लगता है, ये लोगों का ब्रम है, मैंने तो आस तक नहीं देखा, कहा हो तुम, मुंबई में? रहुल! चली जाओ! मेरी मुंबत्ती, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं! चंदा मा, क्या है बेटी? मुझे अपने महल के बारे में सब कुछ जानना है, बताओ चंदा मा, प्लीज! तुम उसके बारे में क्यों पूछ रही हो, नहीं बेटी, उसके बारे में कुछ मत पूछो! क्या कहानी है उस महल की? वो कोई कहानी नहीं है, बुरा सपना था, जिसे भूल जाना ही बहतर है हमारे लिए! लेकिन मुझे जानना है चंदा मा, बताओ! जो तुम पूछ रही हो, वो तुम्हारी ही कहानी है बेटी, तुम्हारी ही! आज जो खंडहर है बेटी, कभी राजगर का राजमहल था, राजगराने की शान का प्रतीत था! बच्चों की किलकारियां गुंचती, माओं की ममता बरस्ती, हर दिन एक त्योहार की तरह था, हमारे सामराज्य में खुश्यों का मेला लगता था! उस राजगराने के बिन ताज के महराजा थे तुम्हारे परदादा, श्री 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 राजा रमा नाइडुजी! उनकी दो बेटियां थी, बच्चपन में ही उन्होंने अपनी मा को खो दिया था, उनकी बड़ी लड़की थी, भारगवी, खुबसूरत और मासूम, पिताजी की सामने उसकी जुबान ही नहीं खुलती थी, दूसरी बेटी थी अरुंधती माता, राजगर सामराज्य की शे लगाना उनका मुकाबला कोई नहीं कर सकता था, बच्चपन से ही वो सारी विद्याएं सीखने लगी थी, उनकी आँखों में आत्मविश्वास, साहस और निडरता थी, वो राजगर सामराज्य की देवी जैजम्मा माता जैसी ही दिखती थी, इसलिए सभी उन्हें जैजम माता ही कहते थे, जैसे सभी कहानियों में अन्याय करने वाला एकदुष्ट होता है, वैसे ही इस कहानी में भी एक धर्मी था, वो वासना का पुजारी था, अगर किसी सुन्दर्स्त्री पर उसकी दृष्टी पढ़ जाती, तो वो उसी छोड़ता नहीं था, उसके उसके सामने जो भी आता, वो से मार डालता, मनुष्य योनी में जर्म लेने के बाद भी किसी हिंसक पशु से कम नहीं था, राजा ने एक बहुत बड़ी गलती की थी, अपनी बड़ी बेटी भारगवी की शादी उस दरिंदे से करवा दी थी, असल में ये पशुपती की मा कामनी देवी की एक चाल थी, राजा उसका बहुत सम्मान करते थे, उसने राजा से जूट बोला कि भारगवी और पशुपती की कुंडली में सभी गुण मिलते हैं, इस तरह उसने भारगवी की शादी अपने बेटे से करवा दी, क्यों औरी, राज घराने के पुरुष का ये सब करना तो शान की बात माना जाता है, तू तो ऐसे कर रही है, जैसे इसने कोई गुना कर दिया हो, उस बच्ची की जिन्दगी उन मा बेटे ने मिलकर पूरी तरह तबाह कर दी थी, फिर एक दिन उन्होंने नीच्टा की सारी हदें पार कर दी, अरुन्धती मा बनारस से आई एक नृत्य शिक्षिका से विशेश नृत्य सीख रही थी, वो शिक्षिका देख नहीं सकती थी, बेटी अरुन्धती, आज मैं तुम्हें नृत्य सिखाने जा रही हूँ, शत्री अस्त्रियों को या तुम जैसी स्त्रियों को जिन्हें भविश्य में रानी बनना हो, ये नृत्य अवश्य सीखना चाहिए, धनुर विद्या या शब्द भेदी विद्या की तरहे, इसे भी शब्द भेदी नृत्य कहते हैं, तुम ध्वनी उत्पर न करो, और मेरा नृत्य कैसे प्रतिध्वनी देता है ये देखो, ठीक है गुरुमा, तुम दिल की धड़कन को भी अपना निशाना बना सकती हो, छोटी राजकुमारी, आपको राजा सहाब बुला रहे हैं, ठीक है, मैं अभी आती हूँ, तुम लोग जाओ, उस दिन जब वो आया, तो शराब और वासना के नशे में बुरी तरह चूर था, नहीं खुश्बू, उस दिन की उसकी हरकतें याद आती हैं तो, हे भगवान, जारा हूँ, उसे पकड़ने को, जोचाओगा, गरूँगा, आओ, अरुंथाती, अब मैं जो सिखाने जा रही हूँ, वो है प्रणव भैरमृत्य, शत्रु के सामने असहाय स्थिती में ये नृत्य करके, तुम उससे खुद की रक्षा कर सकती हो, अरुंधाती, कौन है, अरुंधाती, कोई जवाब की नहीं दे रहा, कौन है, कौन है, तु यहाँ वीर नाटे सिखाने को आई है, और मैं यहाँ आया हूँ, तुझे प्यार से प्रेम नाटे सिखाने को, अरुंधाती, कंचन जी की तब्यत आश ठीक नहीं है, वो कहकर गई है, कल आएंगी, अब तुम लोगों का इस महल में रहना वर्जित है, इन ही लक्षणों की वज़े से तुम्हें सस्राल से निकाल दिया गया, अब तुम्हारा बेटा इस घराने का नाम खराब करेगा, तो हम चुप नहीं बैठेंगे, तुम ये याद रखना, ऐसा अपरात करने वालों को उक्षमा नहीं मिलनी चाहिए, पिताजी, बाहर निकाल दीजिए, इन्हें फॉरण बाहर निकाल दीजिए, उसके अत्याचार सहन करने की वज़े ये नहीं कि मैं उससे डरता हूँ, वज़े ये है कि तुम्हारी दीदी का जीवन उसके साथ जुड़ा है, अगर उसका ख्याल नहीं होता, तो मेरे एक इशारे पर मेरी प्रजा मार मार के उसकी चान ने लेती, मैं तुझे पागल नजर आता हूँ क्या, हाँ, तेरे घरवालों की माँ पर चिलाने की हिम्मत कैसे हुई, हम लगों को भीकाली समझ तक है क्या, जल्दवाजी मत कर, जब तक तुम इस सामराज को वारिस नहीं दे देते, इसे जिन्दा रखना होगा, तब तुम इस महल के राजा, और इस सामराज के उत्तरा अधिकारी बन जाओगे, इसलिए तो इसकी शादी तुम से करवाई है, अगर ये मर गई ना, तो इस महल में हमारे लिए कोई जगे नहीं होगी, भगा भगा कर मारेंगे, समझे तुम? वज़े ये है कि तुम्हारी दीडी का जीवन उसके साथ जुड़ा है, अगर ये मर गई ना, तो इस महल में हमारे लिए कोई जगे नहीं होगी, अगर उसका ख्याल नहीं होता तो मेरे एक इशारे पर मेरी प्रजा बार मार के उसकी चाल ले लेती है अगर ये मर गई ना तो इस महल में हमारे लिए कोई जगे नहीं होगी मज़े ये है कि तुम्हारी दीडी का जीवन उसके साथ जुड़ा है बेटी बार कवी बेटी बार कवी बार कवी क्या होगा आज मेरे बस कोई सुन्दरी आई ही नहीं है ए मुंबती ए मुंबती हो वो तो मर गई फांसी लगाकर कब तक उसकी लाश घर मेरा किरो ते रहोगे एक दोई से बाहर ये तेरा अंठ है दुष्ट करो दोख़गा हर भर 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 प्रट करो हाँ ए क्या कर रहे हो क्छोड़ा stronger को मत बारो उसे मेरे बेटे को छोड़ दो मत मारो क्या कर रहे हो बढ़ो बढ़ो खीज के ले जाओ उसे इसे हालत करो कि इसकी मौत की बाद इसके शब को जानवर भी देखे तो तरके ठाग जाएं इस दरीत्रे को इसी के जंगली खोड़े के साथ पांका छोड़ दो ले जाओ इसे यहां से उस दिन अरुंधती माता ने सिर्फ पशुपति को ही मार करने ही भगाया था बल्कि उसके अत्याचार अहनकार और हिंसा को भी भगाया था तब से हर कोई अरुंधती माता को कोल देवी जैजम्मा का स्वरुप मानने लगा जैजम्मा कहकर ही पुकारने लगा समय बीटता गया और सभी का सम्मान पाकर वो रक्षा की देवी बन गई अंधेरे में रोशनी बन के आई हो तुम सब के दिलों में खुशियों की उमीद ऐसी लाई हो तुम पराजित शत्रू तेरे हो जाते जित्र करितू जो करे रिदय के भाव उसमें भर जाते ममता का सागर हो अनपुर्णा तुम हो दया की प्रतीमा सब की पालक तुम तुमी हो इस राज की गरीमा तेरे शब्द है वेदों जैसे पावन तु ही है सुक्रकारिम जिमसावन तुम हो धरती माता जैसी प्यारी तुम हो काली दुरगा की अवतारी यह सामराजियम मेरा है याद रखना जै जमा जै जमा जै जमा जै जमा जै जमा जै जम्मा कोई भी बात कहती जनता उसे सर आंखो पर रखती सर आंखो पर उनकी ममता की छाओं में सभी लोग अपने परिवार के साथ बड़े खुश थे लेकिन वो दुष्ट पशुपती जैसा सब समझ रहे थे मरा नहीं था उस रास्ते से जाने वाले कुछ लोगों उसकी जान बचाई वो लोग अघोरी थे ये तीना अंध है दुष्ट है अरुंधती माता से अपना बदला लेने के इरादे से वो उन अघोरियों के साथ ही रहकर तांत्रिक विद्याओं को सिध्ध करने लगा बहुत बड़ा तांत्रिक बन गया अरुंधती माता के खिलाफ प्रतिशोध की आग अपने दिल में लिये उसने राजगड की चोखट पर दोबारा अपने कदम रखे बदकिस्मती से उस दिन सुबा ही अरुंधती माता की शादी हुई थी राजगड में हर जगा उस दिन उत्सब मनाया जा रहा था ले जाओ इसे यहां से इसको इतना मारों की जाइमर इसके शब को ना खाएं पुझ में है इसके जाओ एग जाती आप्ट्रवीज ने जाती और जाती आप्ट्वार जाके खड़ें अंदना, शक्ति दे माकाले। कौन हूँ मैं? कौन हूँ मैं? नाम्हपशुपते अगोराधीपते नहीं पुत्री, अभी वँ दुष्ट कुरीशक्तियों का अधिपति है। बल्वान श म gelir भी उसे नहीं रोव सकता, ना कोई हथ्यार उसका सामना कर सकता है। अभी उस दुष्ट का सामना करने में बहुत खत्रा है। बहुत उसकी जुबान पर विराजमान है, उसके हाथ यम के हाथ है किसी को नहीं छोड़ूंगा चक्ति दे मुझे मा का ले अभी तुम उसके सामने नहीं जाओ तो अच्छा होगा आरूम्दिटी मलोगे जो डरकर पीछे हट जाते हैं, वो कायर कहलाते हैं मौत का भी सामना करना पड़ा, तो मैं पीछे नहीं हटूंगी ए अरूंदिटी, तुछे, तुछे नहीं छोड़ूंगा तेरे परिवार को नहीं छोड़ूंगा, तेरा सर्वनाश कर दूँगा वशूपती जिनके हाथों से मुझे पिटवाया था, उन्हीं लोगों के सामने अब बेटी, अरूंदिटी, तु यहां क्यों आई बेटी? अरूंदिटी, अरे पकली तु, तु तो बला के खुपसुरत हो गई रे, हाँ, कली तो पूरी तरह खिल गई है, अरूंदिटी, मैं तुझे मार कर तेरे टुक्डे-टुक्डे करने आया था, लेकिन अब नहीं मारूंगा, जिस पिशाज ने साथ साल से किसी औरत को ना चुआ हो, उसके सामने ऐसी बला आ जाएगी, यह सोचा नहीं था, ए मुम्बदी, एक औरत को चांद से ज्यादा अपनी आप रूप प्यारी होती है ना, इसलिए मैं तिरी इसत लूटकर उसके बाद तिरी चांद लूँगा, फिर इसी महल में तिरी समादी बना कर तिरी आत्मा को अपना घोर देव को बली चड़ाऊंगा, हाँ! तुष्टदुराथं, नरमिकलंकं, मृत्यों का तांडं, हाकर्दु अंतं, शैतान वहशी पापी मदाथ, अबला समझन नारी का आज, नारी ही शक्ती, नारी ही ज्वाना हूँ, मृमबती, मुझे काना नहीं सुनना है, कालिका, महा कालिका, चंडिका, महा चंडिका, नारी अंगार, नारी संघार है ये तुम जान लो, ओदुराचार और अत्याए अब ये तुम मान लो, छूड़ दे ये विचार तु, करना अत्याचार तु, मान ले मेरी बात तु, मौत से होगा मात तु, फ्यार्थ जाएगे न मेरी वेदरो, वेदरो, वेदना तेरी नहीं है, मेरी है, उस दिन तुने मुझे मेरे ही गोडे के पैरों से बांद कर घजितवाय था ना, सालों से उस अपमान की आग मुझ में चल रही है, तेरी आबरू के चीतरे-चीतरे करके, तेरी इसत को निलाम करके रहूंगा, क्योंकि असली खेल तो ऊपर जाकर शुरू होगा, तेरी सुहाद्रा का नूरत तो निकला ही हुआ था ना, उसका सुख तु लेगी, लेकिन मेरे साथ मैं बनाऊंगा तुझे ओलात, जीतने कायनात तो हां फिर भी है तुझको हारना, धर्म तेरा अधर्म है, हां निश्चे तेरा खात्मा, जो किया है तु वो पाएगा, भचना इससे तु पाएगा, कर्म जो किये उसका फल तु एक दिन नवश पाएगा, है दशानन से शक्तिशाली तो ना तू, उसका अंजाम ना है जानता क्या तू, मैं भी नारी हूँ, काल की आरी हूँ, देख ले मुझको तु मात तुम्हारी हूँ, तेरी परले हूँ, तेरी तबाही हूँ, बचना पाएगा, प्रोध की आधी हूँ, अठ अठ भुचा वाली दुर का भवानी हूँ मैं, तेरे जैसे असुरू की अन्त कहानी हूँ, मुझे को खत्म करेगी मुझे को जी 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 मेरे सामने तो मौत भी थर थर काप में लगती है भाग जाती है हाँ लेकिन मौत को तेरी बली जरूर चड़ाऊंगा इन कौरियों की आवास के साथ अपने खोंगरों की ताल मिला मुंबत देग्ष गम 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 तमम गम उस दिन उस नाचने वाली के साथ मैंने तोड़ा मनुरंचन क्या कर दिया तू नाराज हो गई और लाद खोसों से पिटवाया लेकिन आज उसी की तरह ये मेरा रोम रोम तेरे शरीर से मनुरंचन करेगा मुंबत देग्ष अब नाच ये बस्तर तलबार का काम करेंगे हहहहह हम वह उँ इसना में रख प्रॉपी ठीजी करने मत कर दो कर घूम हुआ येतानी मंत्र पढ़ने वाली उसकी जीप को काटना होगा उसके हाथों को बांधना होगा उसकी गर्दन को भंदे से चकड़ना होगा तभी उसे विवश्च किया जा सकता है नहीं बेटी नहीं जल्द बाजी मत करो इसे मत मारो अगर मारोगी तो बहुत भैंकर प्रितात्मा बन जाएगा मतलब मत और जिंदगी के मीज जूलता रहेगा इसकी अभी और इसी हालत में समाधी बनवा देती वो समाधी ऐसी होगी जिसमें से इसकी प्रेतात्मा कभी बाहर नहीं आपाएगी और वो समाधी में रुद्रतुल प्रणव दिव्या शक्ति से बनवाऊंगी समाधी में बन ये और इसकी प्रेतात्मा अनंद काल तक तड़कते रहेंगे लेकिन सुनो बेटी अगर कभी किसी ने इसकी समाधी तोड़ दी तो बहारा कर इसकी प्रेतात्मा प्रलै मचा देगी तुम्हारा और तुम्हारे समराज्यका सर्वनाश कर देगी मैं इसका भी पूरा इंतजाम करवा दोंगी इसकी समाधी बनने के बाद इस महल में कोई कदम नहीं रखेगा बनाओ समाधी माता का निर्णे सुनकर वो नीच डर से कापने लगा पवित्र स्थानों से बड़े बड़े पत्थर मंगवा कर हमारी जैजम्मा ने अभेद समाधी बनवाई उस अंधेरे में वो पापी दरंगा जानवरों की तरह चीतकार करने लगा उसकी चीतकार से सारा महल थर-थरा उठा था अब सड़ता रही दीपर तो इसी नरक के लाइक है महाशक्तिशाली, दुरगा, गायत्री यंत्रों की सिध्धी करवाई गई उस समाधी से हवा भी बाहर ना आ सके इसलिए उन यंत्रों को समाधी की दीवारों पर ठुकवा दिया गया राजगर के कोने कोने से महाविद्वान वेट शास्त्रियों को बुलवाया गया चंडी यग्य और रुद्र अरपण किया गया उस नीज की चीखें उन दे मंत्रों के आभान में दब कर रह गई भू लोग की रक्षा करने वाले भोलेनात के त्रशूल उसकी समाधी पे चारों तरफ बंधवा दिये गए जिससे उसकी प्रेतात्मा कभी भी बाहर ना आ सके उस पल माता जैजम्मा हम सभी को बचाने के लिए आई हुई महाकाली का स्वरूप लग रही थी दिन के बाद किसी ने वहां कदम ने ही रखा उस महल को भी भाली कर दिया गया इस तरह से उस अत्याचारी और उसके अत्याचारों का अन्थ हुआ नहीं हुआ नही छोड़ूंगा तोजह एग उसका अन्थ नहीं हुआ सच में जैचम्मा ने कितना बड़ा काम किया था लेकिन उस दिन उस दुष्ट की समाधी बनाने के बाद माता का मन बुरी तरह व्याकुल हो उठा उसकी समाधी बनाने के तीन दिन बाद ही क्या हुआ? बताती हूँ वो कहानी सुनाने बैठूंगी तो रात भर में भी खत्म नहीं होगी बहुत रात हो गई है तुम लोग जाकर सोजा, सोजा जाओ बच्चो, ज्यादा मत सोचो आराम से सोजा चलो बच्चा, चलो बेटा चलो बाहर चलो चंदा मा तीन दिन बाद वहाँ पर क्या हुआ था? देखो देखो ये बात सिर्फ मैं और जैजम्मा ही जानते हैं मुझे बताईए मुझे जानना है जानने का समय आ गया है बताती हूँ उस दिन के ठीक तीन दिन के बाद उस रात को उस महल से रोने की आवाज सुनाई दी थी वो वो उस दुष्ट का प्रलाप तुम्हारा जीजा वश्वपती मैं भोखा हूँ प्यास लग रही है मुझे मैं मर रहा हूँ बाहर निखालो ना समाधी को तोड़ दो मैं मर रहा हूँ यहां अबर सुनो सुनो ना एक बात बताओ तुछे एक बात बताओ तुछे मुझे मरे हुए तीन दिन हो चुके तु बात कर नहीं है एक प्रेर दात्मस से हाहाऌ हाहाउ कि तेरी वज़ासे मैं ती पुरी मौत पर आवों मेरा शरीड सड़ गया है कीरे पड़ गए पज़ भुवार है मुझे नहीं चोड़ूंगा नहीं चोड़ूंगा तुझे नहीं चोड़ूंगा तुझे रणलिया है कसम खाई है नहीं चोड़ूंगा तुझे और नहीं तेरे वंच को हाहा हाह साथ में ओरत का सख भी जरूर लोंगा हाहा तुझे मैं खून के शुरू लाओंगा हाह dot वो हाल करूंगा तेरा तू मौत की भीक मागेगी नहीं छोड़ोँगा मॉंबते नहीं होड़ोड़ोंगा तुझे मुझे आजरी कारिये ना आजा। यहां से लिकार लिए ना। आजा। वही है, वो अब तक वही पर है। एए, बाहर लिकार मुझे। मैं आ रहा हूँ, अभी आ रहा हूँ वो किसी भी कीमत पर बाहर नहीं आना चाहिए। आ रहा हूँ, आज रात को ही, अब मुझे बाहर निकालो मुझे यहां से, अज़ाद कर मुझे, मुझे बाहर निकालो मुझे यहां से, उसे हमेशा के लिए समाधी में ही रहना होगा, मुझे बाहर निकालो मुझे यहां से, उसे हमेशा के लिए समाधी में ही रहना होगा, जोडु गॉधान!! जोडि लगा!! जोडिंदі!!! और जोडिंदा!! आजा! आजा! चल्दी से आजा! तषिरला!! आ रहाए दो! चल्दी आए! मुझे से भहाद भी खाए! मुझे चुला आ रिजिर Amaas realmenteा ! आजा! आज़ आजा!! बचला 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 सुषिला सुषिला मैं हा रहा हूं तो मैं आपकी तरह शक्तिशाली नहीं हूं आप महान थी जो उस पापी की समाधी बना दी लेकिन अब वो समाधी से बाहर आने की कुशिश कर रहा है अगर कई वो बाहर आ गया तो क्या मैं आपकी तरह उसका साम ना कर पाऊंगी कभी नहीं मैं जैजमा नहीं हूं वो बाहर नहीं आना चाहिए और दो इसे जाबाश तो दो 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 दे ये समाधी तोड़ दो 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 नहीं वो समाधी से बाहर नहीं आना चाहिए शाजमाई खोर सेमाँ आजादी ने से बेटे की अजादी मेरे बेटे की अजादी मेरा बेटा आजाद हो जाएका हुआ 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 हाँ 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 हे अरू वापस आने का इरादा नहीं है क्या कब आ रही हो हाँ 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 हमारे राजघराने के बारे में कुछ नई बाते बता चली है कौन सी बाते कई साल पहले हमारे घराने में एक जलाद हुआ करता था अच्छा उसका नाम सुनते ही अभी भी सब की दिल दैल जाते हैं सब जैजम्मा माता ही उसका सामना कर पाई उसके कोकर्म उसका नाम था पशुपती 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 अगोराधी पथी अलो क्या हुआ मैं तुम से बाद में बात करती हूं तूने कलती कर दी मेरे जीते जी मेरी समाधी बना दी तूने बहुत बड़ी कलती कर दी बानी दस नहीं बीस नहीं असी साल से उस समाधी में बनता बतले की आग में चल रहा था नहीं छोड़ेंगा यहीं छोड़ूंगा चुझे है मेरे मुंबते मेरे मुंबते वहीं खुश्बू इस पल के बाद तू हसना भूल जाएगी जीना चाहेगी लेकिन जी नहीं पाएगी मरना चाहेगी मगर मौत नहीं आएगी समझ नहीं पाएगी कि क्या हुआ मरेगी बनी जी मेम साब तु इससे भी पहले आये थी नहीं मेम साब दो लेकर आई हूं कहें तो चिनी डाल दो रहने दो तुम जाओ ठीक है मेम साब नहीं यह सच नहीं है वो यहां पर नहीं है नो यहां नहीं है तो तो फिर मेरे गरतन पर यह मेरे यह यह मेरे सपना है सपना है वो यहां मेरी मुम्बत्ती क्या हुआ जा बात है बिटी कुछ नहीं हम लोग मुम्बई कब जा रहे हैं कल शाम को जाएंगे नहीं कल सुबहीं निकल नहीं होगा लेकिन क्यूं यह कुछ मत बुछिये मैंने काना हमें कल सुबही निकल ओगा यह दो नहीं ही प्रह नहीं क्या गरूं यहां पर पहनेवारी हवा में शयितान का सामर Simmons है जल से जल अन्वर से मिला होगा हाँ अनिखाइब है अनिए अनिखार मैं साहब नहीं है कली पास के दर्गाह में रहें गेंगे बताने हैं मैं साहब कुछे किसी की मदद नहीं मिलागी ले नहीं नहीं प्रोषा भी मत कर कि सब्सक्राइब कर छोड़ा चली जाओ छली जब फॉरंच लीज़ाओ झाल, दो झाल, दो लेक। वाँ! अरे, वाप्रे, अरे, मेम साप! त्रेन आही रही है आख रेाग! अरे भाफ्रे! अरे मेम साब है त्रेन आही रही है उतर कि específic चतगी... त्रेन आही रही मेम साब! अरे रådat है काहरे हम रहा कुछ समल में यारा है अरे भाफ्रे.. मेरे मुंबत तुझे यहाँ पर भेजने के लिए नहीं बुलाया है आगे से कभी इस राजगर की सीमा से बाहर जाने की कोशिश मत करना हुआ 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 है हुआ है मुंबत दी सब उल्टा सिदा लग रहा है ना कुछ समझ में नहीं आ रहा है जलदी कीजिए जाना नहीं है काहां जाना है मुझ क्या रही हो मेम साब की शादी के लिए इस सब लोग चलने के लिए तयार हो गए है अब भी जल्दी से नीचे अज़े तू नहीं जाएगी उनको जाने दे सब को यहां से दफा करते हैं पर मेरी बार में किसी को मत बता हूं आप लोग बाहर जा कर इंटजार किजिए परना वो भी इसी की तरह मारे जाएंगे बेज दे जाना दे उन्हें नीचे हम लोग तयारत क्या हूँ अजी आप इतनी परशान क्यों है ऐसा कुछ नहीं है ठेक है तो हम लोग चलें आप लोग निकल लिए तो फिर तुम बेटी मैं मैं दो दिन यहीं रुकूंगी बाद में आ जाओंगी बाद में आराम से आ जाओ दिन आणाँ करके आजांक अ कियों तम भी चलो न क्यों मैं दो दिन यहां नहीं रह सकती क्या यह तो बढई चाह रहीियो इसे इस तरह नहीं। मैंने एक बार कह दिया मतलब कह दिया मैं यहीं पर रहूंगी आप सब लोग जाए किया है ना जजम्मा आगे किसी ने कुछ पुछाना तो मेरा मरा मुझ देखेगा अरे बापरे इतनी छोटी सी बात के लिए तुम नराज की हो रही हो सुनो छोटे वहां जाने की बाद पुरा द्यानी भी गया आप यहीं पर रुखिए बात में आरा हम से आईए अच्छा तो हम लोग जा रहे हैं चलो चंदा बाहर चलो चलो क्या हुआ बेटी कल से कुछ बदली बदली से लग रही हो पुराने मेहल के बारे में सोच ज्यादा परिशान मत हो परिशान मत हो वो दो दिन यहां रुखना चाहती है चलो हम चलते हैं बाबुजी आप यह वो रुखना चाहती है वह क्या भर बात के लिए 10 सवाल क्या वो दो दिन यहां रही रुख सकते हैं चलो चलो क्या मैं भी आपके साथ रुख सकता हूं रहने दो रहने दो मैं भी इनके साथ जा रहा हूं मैं तो बस इतना चाहता हूं कि आप खुश रहें हुथना देना क्यू अ चलू चलू अरे चल रहे हैं चलू आपना ख्याव डखना जल्दी आजना यहां चल्ते ना मेटिक हम तुम्हारा इंथार करेंगे मार डालो, मार डालो मुझे अगर मारना ही होता, तो समाधी से निकलने के बाद सबसे पहला काम तुझे मारने का किया होता तेरी सुंदर्ता को, तेरी जवानी को, पहले चीपर के मसलने का काम करूगा मेरे मुअमबती छोड मुझे तुम दरो मत बीटी छोड नहीं सोड़का, येले बिस्मिल्लाहिमानिर्हमान याली, तोड दुष्ण के नहीं, याली याली आखर क्यों, वो मुझे क्यों परिशान कर रहा है, उसे क्या चाहिए, बदला बेटी उसके जीतेजी तुमने, उसकी समाधी बनाई थी न, इसलिए मैंने नहीं, जे जम्मा ने बनवाई थी बेटी, तुम ही तो जे जम्मा हो ना मैं? हमारी अरुन्धती मा, तुम ही तो हो ये आप कैसे बाते कर रही है, चंदा मा मुझे पागल समझ रखा है, क्या मैं जे जम्मा नहीं हूँ, नहीं हूँ नहीं हूँ तो वो जे जम्मा को जरूर पता रहा होगा तुम जे जम्मा का दूसरा जनम हो तो तुम्हें भी पता होगा जे जम्मा पता हो मैं जे जम्मा नहीं हो तुम लग मान दे क्यों नहीं हो सबसे पहले इस ब्रहाम से बाहरा जाओ क्या तुम्हारे आस-पास होने वाली घटना इस सच नहीं है। सच है। क्या उसका तुम्हें परेशान करना सच नहीं है। सच नहीं है। सच है। समाधी से निकलने के बाद वह बदलाले ने सबसे पहले तुम्हारे पास आया। यह सच नहीं है। सच है। जैजम्मा, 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 यह तलवार पकड़ने का तरीका और किसका हो सकता है, वही, वही तेवर, साफशात माता को देख रही हूं, जैसे जैजम्मा ही सामने खड़ी हो, जरा सोचो, अप भूल जाओ पहले इस वर्तमान को भूल जाओ इस जीवन में कदम रखने वाले प्राकृतिक अंधेरे में जाओ अपने अंदर कीजे जम्मा को पहचारो पिछले जनम में जाकर सोचो जाओ याद करो मैं अपने आपको देख रही हूँ हाँ यही से शुरुआत करो सोचो ऐसा अपने जाने से पहले अपना ये चित्र खुद बनाया था अगर तुम इसे पढ़ रही हो इसका मतलब वो बाहरा चुका है पढ़ते समय तुम्हें पता हो या ना हो लेकिन मैं जानती हूँ क्योंकि पढ़ने वाले मैं खुद हूँ जो हुआ वो खुद को याद दिलाने के लिए है ये मेरा स्वलिखित जन्मलेक है समाधी में मरकर जब वो प्रेत आत्मा बन गया था और उसने मुझे जिस तरह सताने की दम की दी ठीक उसी तरह सताना शुरू पर दिए था राज्य की हवाद दोशित हो चुकी थी एक संक्रमन की तरह उसका असर पूरे राज्य में भैल गया और मेरी प्रजा के खुश्या दुख में बतल गई उसकी वज़े से मेरा राज्य सूख कर बंजर बन गया एक बुंद पानी भी नहीं रह गया मापपर मैंने उससे मनाया विंती की फिर उसके डर से दीरे दीरे लोगों ने राजगर में आना बंद कर दिया बीमारी से पागल होकर लोग एक दूसरे को मारने लगे मैं ये सहन न कर सकी अपने हाप पर काबू न कर सकी उसका अंत करने का मार्क डूनते डूनते राजगर से बाहर निकल गई न जाने कितने प्रदेशों में घूमी योगियों से तांत्रिकों से मिली बहुत से पुरान भी पढ़े मैंने पंडितों से साधू हुसे मिली कोई भी समस्या का समाधा नहीं पता पाया दिशाहीन अंधेरे आकाश में छोटी से चिंगारी की तरह आखिर में एक योगी ने एक पहाड़ी के बारे में बताया जहां अगोरी रहा करते थे उसने जो पता बताया था वो राजगर के पस्चिन में इस धिखनी जंगल का इलाका था है नहीं चोड़ूंगा नहीं चोड़ूंगा तुझे बदले की भाव ना लिये भटकने माली उसकी प्रेधात मत तुम्हें नहीं छोड़ेगी जब तक तुम्हारा और तुम्हारे लोगों का बिनाश्ट ना हो जाए वो तुम्हारा पीछा करती रहेगी लेकिन स्रिष्टी के नियमों को कोई नहीं बदल सकता जो जन्मा है उसके मृत्य अवश्य होगी उस आत्मा का भी अंतनिश्चित है उसका अंत है कैसे बताईए बताईए कैसे अधर्मियों को मारने के लिए कई बार विशेश अस्त्र बनाये जाते हैं वैसा ही एक अस्त् यह कहां है वो वो अस्त्र कहां मिलेगा तुम्हीं वो अस्त्र हो तुम्हें मरना होगा मुझे मरना होगा तुम्हारी अस्तियों से बनेगा वो अस्त्र मैं आपकी बात समझी नहीं एक महामुन की अस्तियों से देवताओं ने एक शक्तिशाली अस्त्र का निर्मान किया थ वही अस्त्र है इंद्र का वज्चरास्त्र, जिससे एक दुष्ट का सर्वनाश हुआ था, ठीक उसी तरह ये अस्त्र भी उस शैतान का अंद करेगा मेरे मरने के बाद अस्त्र का निर्माण होगा, तो फिर मैं उस शैतान को कैसे मार पाऊंगी मौत शरीर की होती है आत्मा की कभी नहीं उसका अंद करने के लिए तुम्हारा दुबारा जन्म होगा हाँ दुबारा जन्म लोगी तुम अपने ही वंश में पैदा होगी तो ये जे जम्मा ही है सुनो बेटी उसके बाहराने के बाद ऐसा एक शण अवश्य आएगा जब वो तुमसे बदला लेने के लिए मानव रूप लेगा तब ही उसी खण तुम्हें उसका वद करना होगा याद रखना उसे मारने के लिए तुम्हें जिंदगी में सिर्फ एक मौका मिलेगा और वो मौका में हाथ से नहीं जानी दूँगी मैं उसका सर्वनाश करने वाला स्त्रब बनूगी अवश्य बनूगी तो फिर अपने प्राड त्यागने के तयारी करो सारे बंदनों को तोड़ कर फिर वापस आना मैं तीर्थ यात्रा पर जा रही हूं वापस आप ही सकती हूं और शायद नहीं भी यह क्या कर रही है इस वन्ष में पैदा होने वाली पहली लड़की को मेरा ही नाम देना मान लेना कि मैंने ही जन्म लिया है जितना सम्मान मुझे देते हो उतना ही उसे देना उस शैतान का अंत होना अतियावशक है इसलिए मुझे यहां से जाना होगा उसका अंत है अवश्य है कर दो कर दो कर दो मुझे ऐसी दर्दनाक मौत देना कि मैं वो दर्द अपने साथ लेकर मरूँ ये यातना मुझे याद दिलाती रहेगी कि उस दुष्ट आत्मा से प्रतिशोत लेनी के लिए मैंने अपनी जीवन का त्याग किया था मुझे मारने कास्त्र बनाया है कहां पर है इतनी देर तुझे पढ़ने दिया ताकि तेरे अंदर बदले की भावना पैदा कर सकूँ मुझे मारने के लिए तू वो अत्र पाने की कोशिश करेगी और ढूंते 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 ठक जाएगी तब तुझे हैसास होगा कि चाहत पुरी ना होने की तरब क्या होती है और यही मेरा मकसद है आज रात आस्मान में चांद नहीं होगा आज अमावस है मेरी तेरे साथ सुहाग रात है यह मेरी रात है आज की रात इस समय पर तेरे सारे लोग तेरी सहाइटास करने वाले तेरे परिवार वाले सब मारे जाएंगे तु खुद मुझे ठूणते हुए आएगी और भुच्छे प्रणय निवेजन करेगी आज की रात मेरे बताय हुए समय पर मैं तेरी बली चड़ाऊंगा मेरी मोम बते तेरी बली तेरे सारे लोग मर जाएंगे भाग जा अपने अस्तों की द्राश में भाग भाग जब तक मेरे पास आने के लिए मजबूर ना हो जा भाग भाग जा एई पत्माश उपर तेरा पाप सब देख रहा है उस अल्ला के सामने तेरा खेल नहीं चलेगा शैतान कभी भगवान के सामने चीत नहीं सकता याद रख मेरे बात सुनों जै जम्मा उसमें जो जगे लिखी थी वह मैं जानता हूँ वहां के लोगों से मिलेंगे तो अस्तर के इन्हें मार सकता है आप मेरे यहां चलिए अल्ला आपके रक्षा करेंगा आओ मेरे सब्सक्राइब 別 absorber उपेपले आपके यहां अल्ली मोटला का मैं अल्काम में ऑपको गजिएर चाहँ नीक मैं डालता है को लो तुम बताव को लो जाते कि रुटायाइट जाते के दो पेसा करीगा तिरिया रुटती सही सलामत रहेगी क्या का? के रहे राजकारद पांचा सबस्के रहे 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 अ, नैं, नैं, राजकारद पांचा , stop . , . क्या तो अरंधाती को भी इस आलत में देखना चाहता है नहीं मुझे करना क्या होगा राजकर आजा आजा करना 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 दया दया है करना चाहता है तुम्हारा राहल मेरे हाथ से बनने के लिए यहां राजगड़ा आ रहा है या अल्ला उसे बचा लेना क्या करू मैं कोस समझ में नहीं आ रहा है तुम्हार अल्मर सब भरके कि असत displays रहा है ख़ो, मेरे है औिक अश्कार! अश्कार! अपनुर! क्या हुआ? रो मत मुंबते तेना पधिया धिमरा नगे यहाँ! राजगल आगे, आउत्रो, आउत्रो! सुनिये, राजगुड के लिए सवारी काम लेगे! वो आटो जा रहा है! सुनिये, हाँ जी, क्या वो पुराना महल जानती है? मेरे साथ चलोगे तो आदा गंटा, मैं लेकर जा सकता हूँ! राहूल, मुझे राहूल को बचाना है! चोटा महल हो या बड़ा महल, बहुंचाना मेरा काम है! बगवान किसी तरह राहूल को बचा लो, बचा लो! राहूल बेटा? यह यहां कैसे आया? अब क्या करो, सुनो बेटा! तुम जा करो साखरी कारी में बैठ जाओ! राहूल बेटा! राहूल बेटा! उसे बचाने जारी हो पुराने मुंबत्ती! उसे बचाने से पहले खुद को तो बचा! खुद को बचा पाएगी क्या? आवहर्ल, यहां बाद में बताउंगी? जलना यहां से! अन इत्तोसरोल, Brush ? राहूल, राहूल! राहूलress, पुरेशाने में देंका खुद्तना में सिद क्या हो हो रहां। पावी रहूल बात बताउंगी बात में चेड़ूiding बात बताऑना हो हो dollars यहां से। छूहुर! पेरे मूंबबते! यहाल मुरुषे! भुषे गना! यहाद लुषे बोगानी है घाजकता! भुषे गना! कि अधिक अधिक ल्क निसा कर रहें एप आप व्यक्त को यह जिए एक पांद रो इसा कि वाद रोल को यह जिए इसा कियो भांद रहें मुझे इस पांद रोल को वह ए पॉल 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 आप है अरुछ मन्यों और गर गरो बातिका निये सक्था अर। आर। अर। ईप अरूँंद अरूंद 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 वह अरूंद अर। ौका अर। । अख.. 해ओं वि theorży अभर एप गे बताहँ हीतो अभरो आडिस आडिस शरी आडिस एप इस जर आड ड़ खुए के सब Adaptने और जने जदेन । कि और जाय। जड़ाओ करण जग्यू है उस Да कि चंदामा को असने क्या हो जिल्दिन मार दियो उसने है हाहाहाँ हाहाँ मार जाएके सब मर जाएके उस suppression मार डालो जेसमें मार दालो जड़ाई रहाइंत और क्रण चift छिले чем दो दे जा तन तन लार दगर दोगान! बज़ कह देरी ए उम्हाई बज़ कहा दो चेरो गज़ कह Kris कहा दो झालकर! 理解當! अधिराज से पहले आस्तर का पता लगा कर ले जाना होगा अरुन्धति मा वही है वही बाबा अरुन्धति मा को इतने सालों बाद वो दुबारा पेदा हुई है प्रोल मैराउ शेतन प्रोल मैराउ बार्ण वो ही आई अज ए ए शेटान तेरा अंत नस्तीक है याद रखना ये माता के अस्थियों से बना अस्त्र है लेकिन अभी अधूरा है इसे पूरा करने के लिए अरुधती के गर्म खून से भीगोना होगा उसके बाद ही अस्त्र में प्रेधात्मा को मारने की शक्ती आएगी वरना वो प्रेधात्मा उसे खत्म कर देगी अथ तुक गया शेटान मेरांच करेगा सारी दिशाए चो हुई है रौशनी भी अंधकार हुई आशाएं भी तूट गई जीत रूबी आवार हुई तेरी सहायता करने वाले तेरे परिवार वाले सब के सब मारे जाएंगे मारे जाएंगे तू खुद मुझे ढूंड़ते हुए आएगी और मुझे से प्रणाइदे वेदन करेंगी यह सत्य है जिस रात वो आएगा वो अमावस की रात होगी आकाश पिचलितों उठेगा सियार रोना शुरू करतेंगे हर तरफ जब गादर उड़ते नसर आएंगे तब वो तुमसे प्रणा लेने के जरूर आएगा हर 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 सक तब प्रणाइब प्रणाइब। हर वो हर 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 प्रणाइब। हाहा हे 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 हुआ हाह हुआ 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 मेरी मुदर दे हुआ हुआ दुल्वन आगई है आजा नहीं सारी बहन लो लो मेरे परियोर को कुछ मत करने आज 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 जल्दी जल्दी सजाओ मैं और इंतजार नहीं कर सकता आज में आण आज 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 कि मैं काम अगनी में चल रहा हूँ आजा आजा जल्दी कर जल्दी कि याद रहे जब वो मान और रूप धारण करेगा उसी समय उसका वद करना होगा तू नहीं बचेगा आप जाकर मेरा बतला पुरा होगा मैं आगिया हूँ आई शायताँ आ ये लो ही फचेडान को कर सोग्या ख़तार काड़ होगा आई शायतान को नहीं प्लिछा फत्विस हुआ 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 है हुआ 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 हूआ यह ज़िस मी तैना उस आस्टर को अरुंधती के हुँन से भिगोना होगा अब लख समी गोंजे अपने खून लगाओ! खून! अपने खून से भी गोटो! रहाई! उसे खून से भी गोना होगा! तुझा पक्का मरे गरे, शैतान! जे जमा तेरा अंत जरूर करेंगा किया! जे जमा तेरा अंत जरूर करेंगा! जे जमा भाग के कहा जा रही है? तुझा यहां से बाहर नहीं निकल सकते! मुझे बाप करना! मुझे! तेरी यह शैतानी छो! कब पूदी नही होगी! इनने अपने परक्षाहे तक्ट Means चुनै नहीं दोंगी! नहीं चुनै दोंगी! नहीं चुनै दोंगी! नहीं चुनै दोंगी! उस अस्त्र को अरुंधती के खून से भिगोना होगा तब ही उस अस्त्र में प्रेदात्मा को बारने की शक्ती आएगी आएगा होगा होगा होहाँ यज़ लुँ झाए झाए यटबना टुट जए यज़ फर गुटए यज़ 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 यदु यो यज़ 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 अेचर करे लिकांळक हुए रिकानल, करें रिकानल! दो, हलो, हो यासे चलो, चल्डी कि अच्चरा उर्थ झाओर अचार, । जपि झाओ! उचल, ँचरी! झाओर置 जचरी जचि जबिला से फट जबिला ज़िएधी झाओ जच्चरी जै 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 मा, जै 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 मा, झालो, जै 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 करे जै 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 जैاح बती अरहीं,